आज की वीडियों में बात करने वाले हैं X570 Motherboards के बारे में जो की Ryzen 3000 सीरीज के लिए नए जनरेशन के Motherboard होंगे आप में से कई लोग Ryzen 3000 सीरीज के लिए वेड भी कर रहे होंगे तो वो लोग सुच रहे होंगे कि मैं X570 Motherboard लोगा अपने नए Ryzen 7 3700X, 3800X या फिर Ryzen 5 3600, 3600X इन सब के लिए तो X570 करे में थोड़ा हम डिसकस करेंगे और थोड़ा बहुत हम डिसकस करेंगे PCI 4.0 के बारे में तो शुरू करते हैं तो पहली बात X570 Motherboards थोड़े महंगे होंगे अब महंगे क्यों होंगे पहली बात X570 Motherboards में आपको PCI Gen 4.0 देखने को मिल रहे है तो PCI 4.0 को अच्छ 20 Motherboards है वो सारे के सारे एक fan के साथ आते हैं तो अब देखो तुमारे जो तुमारा motherboard है वो एक additional fan के साथ आ रहे है तो वो एक additional cost लिखाएगा अब तुम बोलो गयर वो है तो छोटा सा पंखा उसमें क्या additional खर्चाओ जागा 10 रुपे 20 रुपे 100 रुपे जादा बढ़ जाए लेकिन अब जो है वो एसमेडिया नहीं बना रहे है अब जो है अमडी खुद एमडी ने उसे खुद डिजाइन किया एंड शयाद वो global foundries से उसको बनवा रहे है एस फार जाइन हो तो वो एडिशनल और cost लेकर आएगा तो पहली बात तो AMD ने उसे डिजाइन किया एंड व मुकाबले और थोड़ा एक और चीज मुझे लगती वो यह कि यहां पर जितने भी motherboard manufacturers हैं like MSI, Gigabyte, Asus, Asrock इन सब ही ने जो है वो काफी खचा किया अपने boards में like मैं for example Gigabyte की ही बात कर लो हूँ या मैं किसी एक particular brand की बात करूँ कोई भी brand उठा लो for example के लिए मैं Gigabyte बात करता उसको छोड़के उनके सारे मदरबोड बेकार थे सारे मदरबोड मतलब इतना cheap out किया था उन लोगों ने हद से जादा ठीक है लेकिन अभी अगर तुम उनके X570 मदरबोड देखो कि Gigabyte की तो मतलब awesome है मतलब एक तरीके से मैं कह सकता हूं कि हां Gigabyte ने X470 में 30 मदरबोड ब अगर मैं वन से लेकर 10 के scale में rate करू तो अब वो बात आला कि क्यूंकि cost कितनी होगी बट फिर भी so यह common सी बात है कि जब तुम जो है वो additional MOSFETS डाल रहे और additional components डाल रहे और additional चीज़े तुम board के अंदर features डाल रहे तो of course board की cost बढ़ेगी बढ़ेगी अब कितनी बढ़ेगी वो मैं कुछ exactly कहने सकता वो तो तुम्हें launch पर पता चलेगा तो assume करते हैं कि अगर board की कीमत बढ़ती है and मैं ये भी assume कर रहा हूं कि आप एक midrange gamer हो आपका budget इतना ज्यादा नहीं है और x570 के अंदर मिलने वाले PCI 4.2 feature का इतना इस्तेमाल नहीं करने वाले because PCI 4.2 में आपक आपके पास ऐसा कोई ग्राफिक काड होगा नहीं जो bandwidth limited होगा या आपके पास ऐसा कोई आपको NVMe RAID नहीं करने वाले हो कोई खतरनाक सी basically आप एक hard drive और SSD का पेर लगाओगे तो ठीक है मैं ये मानता हूं कि हाँ ठीक है तुम लोग को SSD चाहिए होगी बट कितने लोग PCI 4.2 बेस डिलिंगे वोई जो दिनका लाग रुपे से उपर का budget होगा और जिनका लाग रुपे से उपर का budget होगा वो प्रोबैबली X570 motherboard afford कर सकते है लेकिन जिनका 24,000 का budget है जो Ryzen 5 पे बीडिल करने वाले इस टाइप के में तो उनका शाहिए इतना budget नहीं होगा वो नॉर्मली एक 240GB के SSD और एक 1TB के hard drive का pair करेंगे उनको PCI 4.0 को इतना कुछ जाधा फाइदा होगा नहीं तो उन लोग को मैं यही recommend करूँगा कि आप लोग पसंद करके रख लें या तो एक B450 motherboard तगड़ा वाला या फिर एक X470 motherboard अच्छा वाला बिकाज क्योंकि नहीं X570 लाइना पा Core वाला है उसको handle करने के capable हैं कुछ again कुछ कह रहा हूँ मैं सारे नहीं कुछ X470 motherboard जो है वो 12 core CPUs को handle कर लेंगे हाला कि मैं यही recommend करूँ कि अगर आपको 16 core वाला CPU चलाना है तो again आपका budget जादा होगा तो आप एक high-end X570 ही लिए X470 ए B450 पे move on ना करें और जो mid-range gamers हैं जिन theoretically आप PCIe 4.2 का जो X16 slot है उसमें दो graphic card लगा सकते हो लेकिन वो practically possible नहीं है मतलब in theory आप लगा सकते हो और वो bottleneck नहीं होंगे आप 16X slot की bandwidth पे दो graphic card यूज कर सकते हो बट फिर again वही बात है कि वो bottleneck नहीं होंगे लेकिन फिर वही बात है कि तुम उसको लगा नहीं सकते हो त तो वो थोड़ी वैसी बात है तो ऐसा कुछ है नहीं मैं कुछ ऐसा कुछ कहने रहा हूं कि आपको वो करने की जरूत है ही है बट PCIe 4.2 में फिर मतलब अच्छी चीज़े improvement है PCIe 4.2 का सबसे बढ़िया implementation होगा laptops में अगर PCIe 4.2 laptops में आता है तो आपको जब वो Thunderbolt 3 का 4X connection म देखने को मिलता है तो वहाँ पे आपको अच्छी खासी double bandwidth देखने को मिलेगी तो अगर आप एक external GPU उसमें लगाते हो तो external GPU की सबसे वड़ी throttling उसमें होती है कि उसको bandwidth नहीं मिलती है तो आप एक laptop के साथ जब external GPU लगाते हो तो आपको पूरी performance नहीं मिलती है लेकिन जब PCIe 3.0 के ATEX जासा काम करेगा तो आपको जो हो आपको कोई external GPU enclosure आप लेते हो तो वह bottleneck नहीं करेगा इन ठियोरी नहीं करना चाहिए यह देखते है क्या scene बनता है उसके बाद जो है वो कई सारे gigabyte ने अपने कुछ SSD के वो दिखाएं जिसके अंदर आप जो है 5-6 SSD या फी 4-5 SSD जितनी भी उसके अंदर options है वो लगा के आप RAID 0 कर सकते हो आपके पास gigabyte Corsair ऐसे brands जो है वो अपनी PCIe 4.0 based SSD निकाल लिया है बट आगे फिर वो महंगी भी होंगे और उनकी speed जो है अराउंड 5 GB per second है तो वही वो बात है कि यह कुछ-कुछ लोगों के लिए है मतलब यू 470 पर रुके रहे हैं हाला कि X570 मैपको कुछ मेभी शायक Precision Boost Overdrive को कुछ नया functionality देखने को मिले XFR 3.0 कुछ न कुछ आपको features देखने को मिलेंगे लेकिन फिर वही बात है कि क्या आप उनको use करोगे अगर हा तो थोठी का थोड़ा spend करो थोड़ा budget अपना बढ़ावार X570 म लेकिन अगर आप उनको use नहीं करने वाले हो आप एक वास नॉर्माल एक Ryzen 7 या एक Ryzen 5 नहीं जनरेशन का 3rd Gen Ryzen वो आप ले लोगे अपने motherboard में डालोगे उसे नॉर्माल all core overclock करोगे अगर करोगे तो या फिर उसको ऐसे ही use करोगे तो देन मैं यही recommend करोगा कि आप B4 50% कर कर रखो या X4 70% कर करें को क्योंकि वो आपके लिए जादा viable होगा PCIe 4.0 ठीक है अच्छी चीज है use करने के लिए अच्छा है बट फिर बात वही है कि क्या तुम वो devices use करोगे क्या तुमें उनकी ज़रूरत है like करने को आप चाहो तो multi GPU setup भी कर सकते हो PCIe 4.0 के साथ like quad SLI कर सकते हो बट फिर वही है कि आप NVIDIA ने उसको restrict कर दिया है quad SLI आप करने सकते हो quad crossfire आप कर सकते हो बट फिर आपको जो है वो ठीक है मतलब क्यूंकि आप NVIDIA ने इसको limit कर दिया है PLX chips जो है आप देखने को नहीं मिलती है आजकल मदरबोर्स में पहले PLX chips देखने को मिलती थी quad SLI या quad crossfire करते थे बट फिर वही बात है कि आप जो है वो चीज नहीं रही तो आप जो है वो जात से ज्यादा इसमें यह कर सकते हो कि future में 4-5 SSDs लगा सकते हो या फिर हां करने को आप फिलहाल के लिए यह कर सकते हो कि अपने कोई 8X slot है या फिर कोई 4X slot है उसके अंद X16 वाले के आदी हो जाती है मतलब वो X8 हो जाता है नीचे आले भी X8 हो जाता है बट फिर अगेन आपको को limitation देखने को मिलने नहीं वाली उसमें भी आप चाहो तो NVMe raid कर सकते हो technically कि आपकी जरूरत क्या है आपको क्या जरूरत है PCI 4.0 की क्या आप उसको utilize करने वाले हो और अगर तुम चाहते हो मैं वीडियो बनाओ कि टॉप 5 B450, Top 5 X470 या Top 5 X570 मत रवोट्स के ओपर तो प्लीज मुझे नीचे कमेट सक्षिन है बताए यह B350 में रिकमेंड नहीं करूँगा X370 में रिकमेंड नहीं करूँगा क्यों काफी पुराना हो जाएगा बट बताए यापकी क्या सोच है मैं किस टॉपिक को विडियो बनाओ दिन्नेवाद बाइब बाइब टेकर गई